एक राज्य सरकार के द्वारा प्राथमिक और उच्च प्राथमिक स्तर के शिक्षकों की भर्ती के नियमों में बड़ा बदलाव किया गया है। स्क्रीन पर आप राजस्थान सरकार के द्वारा कैबिनेट मीटिंग में क्या कुछ महत्वपूर्ण फैसले लिए गए हैं, इसकी एक कॉपी देख पा रहे होंगे। ये उत्तर प्रदेश के अभ्यर्थियों को जानना इस वजह से भी जरूरी है क्योंकि उत्तर प्रदेश से लाखों की संख्या में अभ्यर्थी रीट की परीक्षा में आवेदन करते हैं, क्योंकि राजस्थान में सभी राज्यों के अभ्यर्थी आवेदन करने के लिए पात्र हैं। इस वजह से सभी के लिए ये खबर देखना उतना ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि अगर आप बीएड बीटीसी कंप्लीट कर चुके हैं और उत्तर प्रदेश में शिक्षक भर्ती का वेट कर रहे हैं तो हो सकता है उससे पहले आपको राजस्थान में एक बड़ी भर्ती के लिए फिर से रीट भर्ती में सम्मिलित होने का मौका मिल जाए। इस वजह से ये खबर देखना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। जैसा कि आपको ज्ञात होगा, पहले राजस्थान में प्राथमिक और उच्च प्राथमिक स्तर के शिक्षकों के लिए वहाँ पर एक ही परीक्षा होती थी जिसे रीट की परीक्षा बोला जाता था, ठीक है। उस परीक्षा को पास करने के बाद से आप सीधे नियुक्ति पत्र पा जाते थे। लेकिन आज की कैबिनेट मीटिंग में ये महत्वपूर्ण फैसला लिया गया है कि जो रीट की परीक्षा होती थी उसकी वैधता को अब लाइफ टाइम कर दिया गया है। आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। साथ ही साथ जिस प्रकार से उत्तर प्रदेश में supertet की परीक्षा होती है, यानी कि अब रीट एक केवल पात्रता परीक्षा बनकर के रह जाएगी, जिस तरीके से उत्तर प्रदेश में यूपी टेट की परीक्षा होती है और उसके बाद से एक अन्य परीक्षा होगी, मुख्य परीक्षा होगी, उसमें सफल होने के बाद ही अभ्यर्थियों को वहाँ पर प्राथमिक स्तर की शिक्षक भर्ती में सम्मिलित होकर के शिक्षक बनने का मौका मिलेगा। आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, मुख्यमंत्री श्री अशोक गहलोत की अध्यक्षता में शनिवार को मुख्यमंत्री निवास पर हुई राज्य मंत्रिमंडल की बैठक में व्यापक जनहित को देखते हुए राजस्थान भू राजस्व अधिनियम की धारा नब्बे ए में संशोधन, रीट परीक्षा की वैधता आजीवन रखने, प्राथमिक और उच्च प्राथमिक विद्यालयों के शिक्षकों की भर्ती प्रतियोगी परीक्षा के माध्यम से किए जाने का फैसला लिया गया है। यानी कि अब जिस प्रकार से उत्तर प्रदेश में supertet की परीक्षा का आयोजन किया जाता है, उसी के तर्ज पर राजस्थान सरकार ने भी एक अन्य प्रतियोगी परीक्षा करा करके उसके बाद शिक्षकों की भर्ती संपन्न कराने का फैसला ले लिया है। यानी कि अब रीट सिर्फ एक पात्रता परीक्षा बन करके रह जाएगी। जिस प्रकार से उत्तर प्रदेश में यूपी टेट की परीक्षा पात्रता परीक्षा, उसी प्रकार से अब रीट पात्रता परीक्षा होगी और एक मुख्य परीक्षा होगी जिसके आधार पर प्राथमिक और उच्च प्राथमिक विद्यालयों में शिक्षकों की नियुक्ति की जाएगी। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।